हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil Education point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करते हैं class 12 का music है। देखिए, इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में हम लोग आज बात करेंगे। पहला क्वेश्चन है कि निम्नांकित में से कौन सा राग प्रातः का प्रातःकालीन है? यमन, भैरव, काफी, केदार। तो देखिए, प्रातःकालीन राग जो है वह भैरव होता है, इसलिए आपका ऑप्शन बी होगा। दूसरा क्वेश्चन है, किस राग में सभी कोमल स्वर लगते हैं? भीमपलासी, जौनपुरी, विहाग, भैरवी। तो देखिए, बिहा राग बिहाग में जो है सभी कोमल स्वर लगते हैं, इसलिए आपका ऑप्शन होगा सी। तीसरा क्वेश्चन है, पंडित रविशंकर कौन सा वाद्य बजाते थे? सरोद, वायलिन, सितार, सारंगी। तो देखिए, पंडित रविशंकर जो है सितार बजाते थे, इसलिए आपका ऑप्शन होगा सी। चौथा क्वेश्चन है, राग भीम पलासी किस थाट के अंतर्गत आता है? कल्याण, बिलावल, खमाज, काफी। तो इसका सही आंसर है डी, काफी। पांचवा क्वेश्चन है, किस ताल में चौताल के बराबर मात्राएं होती है? एक ताल, झपताल, तीन ताल, तीव्रा। तो इसका सही आंसर है बी, झपताल। छठा क्वेश्चन है, किस थाट में ग और नी कोमल होते हैं? काफी, कल्याण, खमाज, भैरव। तो इसका सही आंसर है ए, काफी। सातवां क्वेश्चन है, सप्तक के आरोही क्रम में म के बाद कौन सा स्वर आता है? ध, नी, रे, प। तो देखिए, इसमें प आता है, इसलिए आपका ऑप्शन होगा डी। आठवां क्वेश्चन है, राग बिलावल का गायन समय क्या है? प्रातःकाल, सांझकाल, रात्रि, अपराह्न। तो देखिए, राग बिलावल का गायन समय जो होता है वह अपराह्न का होता है, इसलिए आपका ऑप्शन डी होगा अपराह्न। नौवां क्वेश्चन है, फैयाज खां किस शैली के गायक थे? ध्रुपद शैली, धमार शैली, तराना शैली, इनमें से कोई नहीं। तो फैयाज खां जो थे वह ध्रुपद शैली के गायक थे, इसलिए आपका ऑप्शन होगा ए। दसवां क्वेश्चन है, शिव कुमार शर्मा क्या बजाते हैं? संतूर, तबला, सितार, कोई नहीं। तो देखिए, शिव कुमार शर्मा जो हैं वो सितार बजाते थे, इसलिए आपका ऑप्शन है सी।
ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है, स्वामी हरिदास का जन्म स्थान कहाँ था? मथुरा जिला का राजपुर ग्राम में, वाराणसी का काशी में, धनबाद के पहाड़ी में, गया के लक्ष्मणपुर में। तो देखिए, स्वामी हरिदास का जन्म स्थान जो है मथुरा जिला के राजपुर ग्राम में है, इसलिए आपका ऑप्शन होगा ए। बारह नंबर का क्वेश्चन है, लता मंगेशकर क्या हैं? आपका ऑप्शन है महान गायिका, महान नर्तकी, महान सरोजवादिका, महान बांसुरी वादन। तो देखिए, लता मंगेशकर महान गायिका हैं, इसलिए आपका ऑप्शन होगा ए, महान गायिका। तेरह नंबर का क्वेश्चन है, बड़े गुलाम अली खां का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 1901 में लाहौर में, 1902 में पंजाब में, 1905 में बनारस में, 1907 में कश्मीर में। तो बड़े गुलाम अली खां का जन्म 1901 में लाहौर में हुआ था, इसलिए आपका ऑप्शन होगा ए। चौदह नंबर का क्वेश्चन है, किस संगीतज्ञ को भारत रत्न सम्मान से विभूषित किया गया है? उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, पंडित किशन महाराज, पंडित सामता प्रसाद, उस्ताद जाकिर हुसैन। तो इसका सही आंसर है ए, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, इसलिए आपका ऑप्शन होगा ए। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, विष्णु दिगंबर पद्धति में खाली का स्थान चिन्ह क्या है? शून्य, जोड़ का चिन्ह है, एक गुना। तो देखिए, विष्णु दिगंबर पद्धति में खाली स्थान का चिन्ह जो होता है वह प्लस का होता है, इसलिए आपका ऑप्शन होगा बी। सोलह नंबर का क्वेश्चन है, उस्ताद अलाउद्दीन की मृत्यु कब हुई? छः सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को, सात सितंबर 1970 को, दस सितंबर 1975 को, पंद्रह सितंबर 1977 को। तो उस्ताद अलाउद्दीन की मृत्यु 6 सितंबर 1972 को हुई है, इसलिए आपका ऑप्शन ए होगा। सत्रह नंबर का क्वेश्चन है, फैयाज खां का जन्म स्थान कहाँ है? आपका ऑप्शन है अठारह सौ छियासी में आगरा में, अठारह सौ सत्तर में बनारस में, अठारह सौ नब्बे में पंजाब में, अठारह सौ पंचानवे में पटना में। तो देखिए, फैयाज खां का जन्म स्थान अठारह सौ छियासी आगरा में है। अड़तालीस नंबर का क्वेश्चन है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का जन्म स्थान कहाँ है? बिहार के भोजपुर जिले के डुमरांव में 1908 को, बिहार के पटना जिले में 1907 को, बिहार के हाजीपुर जिले में 1910 को, बिहार के सीतामढ़ी जिले में 1920 को। तो देखिए, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का जन्म स्थान बिहार के भोजपुर जिले के डुमरांव में हुआ था और उनका जन्म 1908 को हुआ था, इसीलिए आपका ऑप्शन ए होगा। दोस्तों, यह video आपको कैसा लगा? video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबा दें जिससे कि video आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अब हम लोग अगले video में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।